आज मैं आपको बहुत आसान तरीके से चिकन को मैरिनेट करने का तरीका बताऊंगी जिससे आप घर पर ही बहुत मज़ेदार फ्राइड चिकन तियार कर सकते हैं इसके लिए आपको जिन चीजों की जरूरत होगी वो 6 लाइट पीस है जिनको मैंने धोकर स्टेनिंग बाउल में खुश्क कर लिया है 1 tablespoon lemon juice, 1 tablespoon besan, half tablespoon नमक, half tablespoon मेर्च, सुर्क मेर्च हाइए, half tablespoon black pepper, काली मेर्च, half tablespoon गर्मसाला, half tablespoon आमचूर पौडर, 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पाउडर, 1 टेबल स्पून कॉन फ्लोर और यह वन पिंच रेड फूड कलर है, जिससे इसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा. अब मैं इन लेगपीस को कट लगा लूँ, एक-एक लेगपीस को आप तीन जगा से इस तरह से कट लगा लें, इस तरह मसाला बहुत अच्छी तरह से इसके अंदर अब्सॉर्ब हो जाएगा, यह मैं अपने बच्चों के कलके लांच के लिए मेरिनेट कर रही हूँ, सोचा आपके साथ भी रेसिपी शेयर कर लूँ, बच्चे ऐसी चीज़े शौक से खाते हैं, अगर मम्मा इतने प्यार से बनाए तो और भी एंजॉय करते हैं, अब यह सब के सब कट लागे हैं, अब यह तमाम मसाले और लेमन जूस हम इसको बढ़ें, लगा लेंगे यहां पर, यह लेमन जूस लगा दिया हमें, अब यह एक चमच बेसन, नमक, लेसन अद्रका पाउडर, आमचूर पाउडर, कॉन फ्लोर, गरम मसाला, काली मेच, सुर्ख मेच और रेड पूर तलर, यह सारी चीज़ें, अब इसे में, अच्छी तरह से मिक्स कार लूँगी, ताके जो हमने काट लगाए हैं, इसके अंदर भी अच्छी तरह से अब्सॉर्ब हो जाए, चैनल को प्रीज लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, रेड कलर जो हमने इसने एड किया है, उसकी वज़े से इसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा, यह मसाला अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसकी शकल कुछ इस तरह हो गई है, यह मैं इसे ओवरनाइट मेरिनेशन के लिए रख दूँगी और सुबो फ्राइए करूँगी इसे, फ्राइए करने का तरीका मैं आपके साथ नेक्स किसी वीडियो में शेयर करूँगी निशाला, आप इसे इसी तरह से मेरिनेट करके 10-15 दिन के लिए अपने फ्रीजर में रख सकते हैं, इसे जब भी महमान आई निकालें तीन से चार मिनिट इसे फ्राइ करें और गर्मा गर्म महमानों को पेश करें, सॉस के साथ, अम्रूद की चिटनी के साथ और दही की चिटनी के साथ दूए, मैं इसे अब एर टाइट कंटेनर में डालकर और नाइट रख लोगे, यह देखें, अब इस रेड़ी तो गोटो फ्रीजर, खुश रहिए दौाओं में याद रखिए, आलाहाफेज